नमस्कार दोस्तों, आज हम jatayoh शौर्यम इस चैप्टर के केवल प्रश्न उत्तर की चर्चा करने वाले हैं। इस चैप्टर के हर एक श्लोक का विश्लेषण हमने अलग वीडियो में किया है, आप वो 9th class playlist में जाकर देखिए। तो चलिए अभी शुरुआत करते हैं केवल प्रश्न उत्तर। एक पदेन उत्तरत मतलब वन वर्ड में आपको आंसर देना है। फर्स्ट क्वेश्चन, आयतलोचना का आसीत मतलब बड़ी आंखों वाली कौन थी? तो उसका उत्तर है सीता। सा कम ददर्श, ददर्श मतलब देखा, उसने, उसने मतलब सीता ने, कम मतलब किसको, ददर्श मतलब देखा, किसको देखा? तो उसका आंसर है गृध्रम, जटायु को। आप ऐसा भी लिख सकते हो जटायुम, ऐसा भी लिख सकते हो, या तो गृध्रम ऐसा भी लिख सकते हो। उसके बाद खगोत्तमः कीदृशीं गिरम व्याजहार, खगोत्तमः मतलब जटायु, पंचों में श्रेष्ठ, कीदृशीं गिरम कैसी वाणी, गिरम मतलब वाणी, व्याजहार बोला मतलब जटायु किस तरह की वाणी बोला? तो शुभाम, अच्छी वाणी बोला। नेक्स्ट, जटायुः काभ्याम रावणस्य गात्रे व्रणं चकार, जटायु ने किससे रावण के गात्रे, गात्रे मतलब शरीर पर, बॉडी पर, व्रण घाव किए, चकार मतलब किए, ये क्रू धातु का ये रूप है लिट लकार का। उसके बाद उसका आंसर है तीक्ष्ण नख चरणाभ्याम, तीखे नाखूनों वाले चरणों से, पैरों से उसके शरीर पर घाव किए। नेक्स्ट, अरिंदमः खगाधिपः कति बाहुन व्यपाहरत, मतलब अरिंदमः मतलब शत्रु को मारने वाला, खगाधिपः पंचों का राजा मतलब जटायु, शत्रुओं का नाश करने वाला जटायु ने कति बाहुन कितने भुजाओं पर व्यपाहरत प्रहार किए, दश, दस, टेन, ऐसा उसका आंसर है। उसके बाद पूर्ण वाक्येन उत्तराणि लिखत। फर्स्ट क्वेश्चन, जटायो पश्य इति का वदति, मतलब हे जटायु देखो, ऐसी कौन बोलती है? तो उसका आंसर है जटायो पश्य इति सीता वदति, हे जटायु देखो ऐसा सीता बोलती है। उसके बाद जटायुः रावणम किम वदति, जटायु रावण को क्या बोलता है? तो उसे क्या बोलता है? जटायुः रावणम कथयति, जटायु रावण को कहता है त्वं परदाराभिमर्शनात् नीचा मतिम निवर्तय, तू दूसरों की स्त्री को जबरदस्ती से ले जाने वाला जो काम है, गंदा काम, गलत काम, वो छोड़ दे, ऐसी बुद्धि ऐसी विचार तू निवर्ते, उससे दूर हो जा, हट जा, मतलब तू ऐसे विचार ऐसी कृति छोड़ दे। धीरः तत् न समाचरेत, धीर व्यक्ति वह नहीं आचरण करता, यद कि परः अस्य विगरयत, श्रेष्ठ लोग जिसकी निंदा करते हैं वह धीर लोग मतलब अच्छे लोग कभी भी आचरण नहीं करते। इसलिए तू एक अच्छा व्यक्ति है, सदाचारी है, उसे समझाने की कोशिश कर रहा है जटायु, इसलिए उसे उसने इस तरह के सेंटेंस का यूज़ किया।
नेक्स्ट, क्रोधवशात रावणः किम कर्तुम उद्यतः अभवत्। क्रोध के कारण रावण क्या करने के लिए तैयार हुआ? उद्यत अभवत् मतलब तैयार हुआ, रेडी हुआ। तो उसका आंसर है क्रोधवशात रावणः तलेन, मतलब क्रोध के कारण रावण तलेन तलवार से तुरंत, आशु मतलब तुरंत, जटायुम अभिघातुम उद्यत अभवत्, जटायु के ऊपर घात करने के लिए रेडी हुआ। उसके बाद पतगेश्वरः रावणस्य कीदृशं चापम सशरम बभंज। पतगेश्वर मतलब जटायु, मतलब पंचों का राजा, ईश्वर, स्वामी, मतलब जटायु। रावण के कैसे, कीदृश मतलब कैसे, चापम धनुष, सशरम मतलब तीरों के साथ ऐसा जो धनुष था तोड़ा, वो कैसा था वो धनुष? तो उसका आंसर है पतगेश्वर रावण से मुक्तामणि विभूषितम, प्रेशियस स्टोन से डेकोरेट किया हुआ ऐसा जो धनुष, सशरम मतलब तीरों के साथ ऐसा जो धनुष था उसे तोड़ा, भभंज मतलब तोड़ा। जटायु केन वामबाहुम दंशति, मतलब जटायु किससे वाम बाहुम को मतलब लेफ्ट हैंड को दंश करता है? तो जटायु तुंडेन चोंच से वाम बाहुन लेफ्ट हैंड को दंश करता है। क्वेश्चन नंबर थ्री, उदाहरणम अनुसृत्य णिनि प्रत्यय प्रयोगम कृत्वा पदानि रचेत। तो णिनि मतलब जो इन प्रत्यय, उसके ऊपर हमने वीडियो बनाया तो आप देखोगे तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। फिर भी सिंपल तरीके से कैसे बताएंगे कि गुण प्लस णिनि, तो णिनि का इन बचता है, इन, तो गुण प्लस इन गुणिन ऐसे हो जाता है। और ये जो न में जो स्वर है वो डिलीट हो जाता है, तो हलंत न बन जाता है और सीधे उसे इन जोड़ देते हैं गुणीन, तो गुणी, ये प्रथम विभक्ति एक वचन है गुणी। उसी तरह से दान प्लस णिनि तो दानिन, दानी ये प्रथम विभक्ति एक वचन है, ये करीन शब्द की तरह चलता है। फिर कवच प्लस णिनि कवचिन, तो कवची प्रथम विभक्ति एक वचन। शर प्लस णिनि शरीन, शरी प्रथम विभक्ति एक वचन। कुशल प्लस णिनि कुशलीन, कुशली। तो ये णिनि प्रत्यय मतलब जो इन प्रत्यय का ऐसा एक वीडियो है, आप वो देख लीजिए प्रत्यय की प्लेलिस्ट में जाकर, तो आपको और अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट, धन प्लस णिनि धनिन धनी, दंड प्लस णिनि दंडिन दंडी। उसके बाद क्या है, रावणस्य जटायोश्च विशेषणानि सम्मिलित रूपेण लिखितानि तानि पृथक पृथक कृत्वा लिखत। ओके, रावण और जटायु के जो विशेषण है वो यहाँ मिक्स है इस बॉक्स में, हमें वो अलग अलग करके लिखना है। तो यहाँ अलग अलग करके दिए हैं, देख ले एक बार पढ़ लेते हैं। युवा, तो रावण के विशेषण क्या क्या, युवा है, सशरह, हताश्वः, भग्नधन्वा, क्रोधमूर्छितः, सरतः, कवची, शरी। उसी तरह से जटायु के वृद्धः, महाबलः, पतगसत्तमः, महागृध्रः, खगाधिपः, पतगेश्वर, ये सभी जटायु के विशेषण हैं। तो इस तरह से। तो उसके बाद एक क्वेश्चन नंबर फोर, क स्तंभे लिखितानां पदानां पर्यायाः, ख स्तंभे लिखिताः तान् यथा समक्षम योजयत। तो आपको मैच द, ये मैच द फॉलोइंग है। तो कवची, तो कवची का पर्यायवाची शब्द क्या है? कवचधारी, मतलब जिसने कवच पहना हुआ है। और कवची का मतलब भी वही होता है, ये प्रथम विभक्ति एक वचन है, णिनि प्रत्यय का ये रूप है। आशु तुरंत, तो शीघ्रम तुरंत। विरतः रथविहीन मतलब जिसके पास रथ नहीं, जिसका रथ टूट चुका है। पपात गिरा, अपतत गिरा, ठीक है, पपात लिट लकार का रूप है, अपतत ये लंग लकार का है। भुवि जमीन पर, पृथिव्याम जमीन पर, धरती पर, ऐसा कुछ भी कह सकते हो। पतंग सत्तमः पक्षी श्रेष्ठ मतलब पंछियों में श्रेष्ठ और पक्षी श्रेष्ठ वही सेम मीनिंग। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव, अधोलिखितानां पदानां विलोम पदानि मंजूषायां दत्तेषु पदेषु चित्वा यथा समक्षम लिखत। ओके, तो आपको विलोम पद लिखना है, तो हमने यहाँ दिए हैं। विलपंती मतलब रोती हुई, हसंती हंसती हुई, आर्य श्रेष्ठ, अनार्य जो श्रेष्ठ नहीं है वो। बाद राक्षसेंद्रेण राक्षसों के राजा ने, देवेंद्रेण मतलब देवों के राजा ने, पाप कर्मणा मतलब पाप कर्म के द्वारा, पुण्य कर्मणा पुण्य कर्म के द्वारा, क्षिप्रम तुरंत, मंदम धीरे, विगरहेत निंदा करना, प्रशंसित प्रशंसा करना। अभी विगरहेत मतलब निंदा करनी चाहिए, प्रशंसित मतलब प्रशंसा करनी चाहिए, विधिलिंग। वृद्ध बूढ़ा, युवा तरुण, वामेन, वामेन मतलब लेफ्ट, दक्षिण मतलब राइट हैंड। ओके, ये दक्षिण और ये जो वामेन, वामेन लेफ्ट हैंड के लिए यूज़ किया जाता है, दक्षिणेन ये राइट हैंड के लिए यूज़ किया जाता है। अतिक्रम्य मतलब अतिक्रमण करके, अनतिक्रम्य मतलब अतिक्रमण न करके, इस तरह से। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स, वाक्यानि रचयत। तो यहाँ शब्द दिए हैं और उनकी मदद से हमें वाक्य बनाने, तो हमने वाक्य दिए हैं। तो शुभाम का वाक्य क्या बनेगा? जटायुः शुभाम गिरम रावणम अवदत। तो जटायु ने अच्छी वाणी रावण को बोली। हतसारथि ही रावण हतसारथि अभवत, रावण हतसारथि हुआ मतलब जिसका सारथी मर चुका है ऐसा रावण हुआ। कवची रावण कवची आसीत मतलब रावण कवचधारी था, उसके शरीर के ऊपर कवच था। खगाधिपः जटायु खगाधिप आसीत, जटायु पंजुओं का राजा है, अधिप मतलब राजा। वामेन रावण वामेन अंकेन सीताम अधारयत, रावण ने लेफ्ट हैंड से सीता को पकड़ा, ऐसे इस तरह से उसका आंसर है। ठीक है, उसके बाद है उदाहरणम अनुसृत्य समस्तम पदम रचयत। ओके, तो ये समास है, एक्चुअली आपको 9th class के लिए समास नहीं है, ये टेंथ क्लास के लिए है, फिर भी आपने समास करके दिए, आप देख लीजिए। त्रयाणाम लोकानाम समार त्रिलोकी, ये अभी द्विगु समास है, संख्या पूर्व द्विगु ऐसा एक उदाहरण समास का वो सूत्र है। पंचानाम वटानाम समार पंचवटी, सप्तानाम पदानाम समाहार सप्तपदी, अष्टानाम भुजानाम समाहार अष्टभुजी, चतुर्णाम मुखानाम समाहार चतुर्मुखी। यदि आपको समास समझना है तो इसके ऊपर हमने एक वीडियो बनाया है, आप वो देख लीजिए समास प्लेलिस्ट में जाकर। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।